ध्यान रखने योग्य ज़रूरी बातें। फ्रेंड्स, अपना कीमती समय निकालकर वीडियो को पूरा ही पढ़ें। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें। फ्रेंड्स, देख लेते हैं आज की टिप्स हैं क्या। नंबर वन, फिट रहने के लिए शारीरिक रूप से सक्रिय रहना बहुत ज़रूरी होता है। यह हमें स्वस्थ रहने रखने और हमारी सेहत में सुधार करने में मदद करता है। इसके साथ ही आपके मानसिक स्वास्थ्य के लिए भी एक्सरसाइज आवश्यक है। नंबर टू, अगर आप एक ही तरह के मेयोनेज़ खाकर बोर हो चुकी हैं तो प्लेन मेयोनेज़ में हरी चटनी मिला चटनी, चिली सॉस या बारीक कटा हुआ धनिया पुदीना मिला लीजिए। ऐसा करने से आप एक नए फ्लेवर का स्प्रेड तैयार कर लेंगी। नंबर थ्री, केक को स्पॉन्जी बनाने के लिए बैटर में दो टेबल स्पून ब्रेड का चूरा मिलाएँ। नंबर फोर, पीतल के बर्तन पहले सूखी राख से रगड़ें, फिर अखबार से राख पोंछ दें। नंबर फाइव, बेकिंग सोडा और डिटर्जेंट को बराबर मात्रा में मिलाएँ। इसे टाइल्स पर 10 मिनट के लिए डालकर छोड़ दें। इसके बाद इसे गर्म पानी की मदद से स्क्रबर से रगड़ें। टाइल्स शीशे की तरह चमक उठेंगी। फ्रेंड्स, बेकिंग सोडा में आप डिटर्जेंट पाउडर को बराबर मात्रा में दोनों को मिला के रखें और इसे टाइल्स पर 10 मिनट के लिए डालकर छोड़ दें। इसके बाद इसे गर्म पानी से स्क्रबर की सहायता से टाइल्स को रगड़ें। ये टाइल्स आपकी शीशे की तरह चमक जाएँगी। नंबर सिक्स, काम के दौरान हरगिज़ खाना ना खाओ। हमेशा एक वक्त पर खाना खाओ। अगर वक्त गुजर जाए तो खाना मत खाओ। नंबर सेवन, सोने से पहले अदरक का टुकड़ा मुंह में रखकर चूस लिया करें, पेट बाहर नहीं आएगा। नंबर एट, हफ्ते में एक बार नारियल का पानी ज़रूर पिएं, इससे शरीर गोरा होता है। नंबर नाइन, घी की कुछ बूंदें आँखों के निचले हिस्से पर लगाने से डार्क सर्कल की जो समस्या है वो दूर हो जाती है। फ्रेंड्स, यदि आपके डार्क सर्कल की समस्या, घी की कुछ बूंदें अपने आंखों के निचले हिस्से में लगाएं, इससे डार्क सर्कल की जो समस्या है वो दूर हो जाएगी। नंबर टेन, यदि आपको किसी भी कारण से नींद नहीं आ रही है, बस रात को भोजन के बाद सोने के आधा घंटा पहले हल्दी वाला दूध पिएं और देखिए कमाल। नंबर इलेवन, सर्दियों में हाथ पैरों में दरारें पड़ने से बचाने के लिए सोने से पहले वैसलीन लगाएं। फ्रेंड्स, सर्दियों में अक्सर हमारे हाथ पैर जो हैं वो फटने लगते हैं, दरारें जैसे पड़ने लगती हैं, तो सोने से पहले आप वैसलीन लगाकर सोएं, इससे आपके हाथ पैर बिल्कुल मुलायम रहेंगे। नंबर ट्वेल्व, प्याज को काटते समय आंखों में पानी ना आए, इसके लिए प्याज को फ्रिज में ठंडा करके काटें। नंबर थर्टीन, तेज़ धूप में बाहर निकलने से पहले सरसों का तेल बालों में लगाएं, इससे बाल नहीं झड़ते हैं। नंबर फोर्टीन, खाना बनाने के बाद बर्तन तुरंत धो लें ताकि जिद्दी दाग न पड़े।
नंबर फिफ्टीन, कई बार चोट लगने पर नीला पड़ जाता है। कच्चा आलू पीसकर नीले पड़े स्थान पर लगाने से बहुत लाभ मिलता है। फ्रेंड्स, चोट लगने के बाद हाथों या कहीं पर भी चोट लग जाती है तो नीला जैसे निशान पड़ जाता है तो आप वहाँ पर कच्चा आलू पीसकर लगाएँ। जो नीला पड़ चुका है स्थान, उसमें बहुत ही आपको आराम मिलेगा। नंबर सिक्सटीन, लंबे समय तक फ़ोन चलाने, लैपटॉप चलाने और टीवी बैठकर देखने से शरीर की हड्डी और गर्दन से जुड़ी कई सारी समस्याएँ हो जाती हैं। नंबर सेवनटीन, यदि आप सुबह बासी मुंह बालों में कंघी करते हैं तो इससे आपके बाल मजबूत होते हैं। फ्रेंड्स, जब भी आप सुबह उठ रहे हैं तो उठते के साथ ही आप अपने बालों में कंघी कीजिए, इससे आपके बाल बहुत मजबूत होते हैं। नंबर एटीन, जब भी हम नाखून काटते हैं, नाखून काटने के बाद तेल ज़रूर लगाएं, इससे याददाश्त ट्वेंटी फोर याददाश्त तेज़ होती है। नंबर नाइनटीन, सुबह की धूप बॉडी के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। इस शरीर को भरपूर मात्रा में विटामिन डी मिलता है जो हड्डियों को मजबूत बनाता है। इसके अलावा धूप सेकने से कई तरह की स्किन समस्याएं की जैसे कि एलर्जी से भी दूर होती हैं। नंबर ट्वेंटी, रोटी के साथ गुड़ खाने से गैस की समस्या ठीक हो जाती है। नंबर ट्वेंटी वन, अगर आपको थोड़ा सा काम करने पर बहुत कमज़ोरी महसूस होती है तो सोयाबीन का सेवन कीजिए, इससे किसी भी तरह की कमज़ोरी दूर हो जाती है। नंबर ट्वेंटी टू, अगर अपने दांतों को हमेशा स्वस्थ रखना चाहते हैं तो हमेशा कुछ भी खाने के बाद अच्छे से कुल्ला ज़रूर करना चाहिए, इससे दांतों की गंदगी बाहर निकल जाती है। फ्रेंड्स, यदि आपको अपने दांत स्वस्थ रखने हैं तो आप कुछ भी खा रहे हैं तो कुछ भी खाने के बाद आप कुल्ला ज़रूर करें, इससे आपको जो भी आपके दांतों में गंदगी फंस गई है वो निकल जाएगी। नंबर ट्वेंटी थ्री, पेट की चर्बी पिघलाने के लिए दही में चुटकी भर सफ़ेद जीरा मिलाकर दिन में एक बार खाने से कुछ ही दिनों में ही आपको बहुत फ़ायदा दिखने लग जाएगा। नंबर ट्वेंटी फोर, घी को साल भर तक स्टोर कर आ, करके रखना है तो घी में इलायची के दाने मिला दें, इससे घी में खुशबू आती रहेगी और घी ख़राब नहीं होगा। फ्रेंड्स, आज की टिप्स आपको कैसी लगी ज़रूर से बताइएगा। टिप्स अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर नहीं हुए तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। फ्रेंड्स, आज की वीडियो बस मेरी यहीं तक की थी। Thanks for watching my video.